मेरठ में चल रही महापौर और नवनिर्वाचित सभासद के शपथ ग्रहण समारोह में उस वक्त हंगामा हो गया जब बसपा की महापौर बनी सुनीता वर्मा ने अपने शपथ ग्रहण समारोह में ही राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम का अपमान कर दिया। वंदे मातरम के समय नवनियुक्त महापौर मंच पर बैठ रही और सभासद और कमिश्नर सब खड़े होकर वंदे मातरम करते रहे, लेकिन इस दौरान भाजपा पार्षद जहां वंदे मातरम और जय श्री राम के नारे लगाते रहे तो वहीं बसपाई जय भीम के नारे लगाते रहे। हंगामा बढ़ता देख स्वयं कमिश्नर डॉक्टर प्रभात कुमार को माइक संभालना पड़ा तथा भाजपा बसपा पार्षदों से शांत रहने की सलाह दी। आपको बता दें कि नगर निगम की महापौर व पार्षदों का शपथ ग्रहण समारोह घंटाघर स्थित टाउन हॉल में आयोजित किया गया, जिसमें शपथ ग्रहण अपने निर्धारित समय से 25 मिनट देरी से शुरू हुआ। वहीं शपथ से पूर्व भाजपा पार्षदों ने राष्ट्रगीत वंदे मातरम शुरू कर दिया, जिस पर मंच पर बैठे कमिश्नर डॉक्टर प्रभात कुमार सहित पंडाल में मौजूद सभी भाजपा नेताओं और निगम अधिकारियों ने खड़े होकर राष्ट्रगीत का सम्मान किया। परंतु मंच पर विराजमान बसपा की नवनिर्वाचित महापौर सुनीता वर्मा, उनके पति पूर्व विधायक योगेश वर्मा सहित सभी बसपा और मुस्लिम पार्षद अपनी सीटों पर बैठे रहे। वंदे मातरम के समाप्त होने पर भाजपाइयों द्वारा जैसे ही भारत माता की जय के जय घोष लगाने शुरू किए तो दूसरी तरफ बसपा पार्षदों ने जय भीम के नारे लगाने शुरू कर दिए, जिस पर वहां हंगामे की स्थिति बन गई। मंच के सामने भाजपा और बसपा पार्षद आमने सामने आ गए और नारेबाजी करने लगे। माहौल खराब होता देख स्वयं कमिश्नर को इसमें हस्तक्षेप करना पड़ा। उन्होंने सभी को समझाया कि जनता ने जो फैसला दिया है उसका सम्मान करना चाहिए, जिसके बाद पार्षद शांत हुए तथा कमिश्नर ने महापौर को शपथ ग्रहण करवाई। जब हमने सुनीता वर्मा से बात की तो उन्होंने कहा कि वंदे मातरम का मान नहीं तो अपमान कैसा, तो महापौर का जवाब था कि विकास की बात कीजिए, मेरा ध्यान मत भटकाइए। वहीं बीजेपी नेता विनीत शारदा का कहना था कि भारत में रहकर वंदे मातरम का अपमान करना ये मेरठ की महापौर ने आज मेरठ की 22 लाख जनता का अपमान किया है। वंदे मातरम किसी पार्टी का गीत नहीं है, वंदे मातरम 125 करोड़ लोगों की भावना गीत है। ये अपमान उन्होंने वंदे मातरम का नहीं किया बल्कि देश की 125 करोड़ जनता का अपमान किया है।
होगा हम भाईचारा बना के रखेंगे, हम सब सब सभासदों को और सारी सबके बीच में रह के काम करेंगे, सबको साथ लेके काम करेंगे। हम कोई झगड़ा विवाद करने नहीं आए हैं, हमें जनता ने विकास के लिए चुना है, हम विकास करेंगे।
भारत में रहकर वंदे मातरम का विरोध करना, ये मेरठ महा मेरठ की महापौर ने आज वंदे मातरम का अपमान किया। ये वंदे मातरम के अपमान के साथ साथ मेरठ की 22 लाख जनता का अपमान है। अब मेरठ की 22 लाख जनता के साथ साथ उत्तर प्रदेश की 22 करोड़ और देश की 125 करोड़ की जनता की भावना का अपमान किया। वंदे मातरम किसी पार्टी का गीत नहीं है, वंदे मातरम 125 करोड़ जनता की भावनाओं से जुड़ा हुआ गीत है।
मेरठ से रवि गुप्ता की रिपोर्ट।